Hello everyone, welcome to the channel study with Pooja. So इस वीडियो में करते हैं zoology का जो Master Cadre का ये क्वेश्चन पेपर है 3704, अ, जो Master Cadre का एग्ज़ाम हुआ था उसका ये स-, Code A का zoology का पार्ट है जो अभी हम डिस्कस करेंगे। सो, अ, जो Botany का यही जो 704 का Code A का Botany सेक्शन था उसके ऊपर मैं पहले ही वीडियो बना चुकी हूँ, तो आप वो प्लेलिस्ट से जाके चेक कर सकते हो। तो अभी zoology के बारे में करेंगे, इसके आगे, अ, बाकी के सारे कोड्स और, अ, बाकी के जो भी पेपर हुए हैं Master Cadre के, ठीक है, उन सभी के बारे में, अ, जो है वो डिस्कस करेंगे आगे। सो अभी स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following phyla consist of the exclusively marine radial symmetry and diploblastic animals. कि कौन से ऐसे फाइलम हैं, ठीक है, animal kingdom का ये क्वेश्चन है कि कौन सा ऐसा फाइलम है <clears throat> जो कि एक्सक्लूसिवली मैराइन है, जो सिर्फ पानी में ही पाया जाता है, ठीक है, मतलब, अ, सॉल्टी वाटर में ही ऑर्गेनिज्म रहते हैं, कौन से फाइलम की, उनकी symmetry radial and diploblastic organisms होते हैं वो, ठीक है, मतलब दो ही जर्म लेयर्स होती हैं उसमें। एकिनोडर्माटा है, टीनोफोरा है, एनिलिडा है कि हेमिकॉर्डेटा है। तो इसके ऑप्शन आएगी ऑप्शन बी, जो टीनोफोरा होता है, ठीक है, टीनोफोरा जिसमें कॉम्ब जेलीज वगैरह आती हैं, तो ये एक्सक्लूसिवली मैरीन ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, सिर्फ, अ, सॉल्ट वाटर में ही होगा ये, फ्रेश वाटर में भी नहीं रहता, ठीक है। और ये जो फाइलम होते हैं ना <clears throat> जिनमें डिप्लोब्लास्टिक रेडियल सिमेट्री थी, ये प्रिमिटिव फाइलम थे, मतलब इतने ज़्यादा ये डेवलप नहीं थे। तो पहले पहले प्लेटीहेलमिन्थस के जितने पहले फाइलम आते हैं वो सारे प्रिमिटिव थे, मतलब इतने अच्छे से डेवलप नहीं हुए थे, तो टीनोफोरा उनमें से एक है, ठीक है। सो इसकी ऑप्शन, ऑप्शन बी आनी है। सेकंड क्वेश्चन है, <clears throat> अभी अगर आप देखो तो ये हमने डिस्कस किया था, अ, जो animal kingdom के हमने क्वेश्चन किए थे तब हमने इसके बारे में डिस्कस किया था, ठीक है। तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप वो प्लेलिस्ट से जाके चेक कर सकते हो, आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी। सो अभी सेकंड क्वेश्चन है, which of the following is egg lay mammal. वो मैमल कौन सा है जो एग लेइंग है? <clears throat> मैमल बताना, वैसे तो बर्ड्स एग ले करते हैं या बाकी के ऑर्गेनिजम्स एग ले करते हैं, मैमल्स नहीं करते, मैमल्स विविपेरस हैं, यंग वन को, बच्चों को सीधे बर्थ करते हैं, ठीक है। पर कौन सा ऐसा मैमल है जो कि एग लेइंग है? प्लेटिपस है, हिपोकैम्पस है, कैंगरू है कि व्हेल है? इसकी ऑप्शन आएगी ऑप्शन ए, ठीक है। प्लेटिपस जो है, प्लेटिपस, अ, इसको हम ऑस्ट्रिसाइथस भी बोलते हैं, तो ये एग ले करता है, ठीक है, सीधे यंग वन को बर्थ नहीं करता, एग ले करता है ये मैमल होने के बावजूद भी, ठीक है। बाकी हिप्पोकैम्पस, कैंगरू, व्हेल ये जी, अ, सीधे इनके बच्चे होते हैं, यंग वंस होते हैं, <clears throat> एग नहीं ले करते। ओके, थर्ड क्वेश्चन है, during meiosis crossing over between, कि जब मियोसिस होती है, मियोसिस मतलब जो रिप्रोडक्टिव सेल्स होते हैं जब वो डिवाइड करते हैं, ठीक है, गैमीट बनाने के लिए, तो उसको बोलते हैं मियोसिस। जैसे स्पर्म या ओवम बनते हैं वो मियोसिस के बाद ही बनते हैं, अपने सेल साइकिल सेल डिवीजन में ये पढ़ा है। तो कहते हैं क्रॉसिंग ओवर किसमें होती है? क्रॉसिंग ओवर यानी कि दो क्रोमोसोम्स जो हैं वो आपस में इस तरह से ऐसे करके क्रॉस करते हैं, ठीक है, तो उनकी यहाँ पे क्रॉसिंग ओवर होता है। तो किन में ऐसा होता है मियोसिस के दौरान? Sister chromatid of homologous chromosome में, non sister chromatid of homologous chromosome में, sister chromatid of non homologous chromosome में, या non sister chromatid of homologous chromosome. तो इसकी ऑप्शन आएगी ऑप्शन डी, कि जो नॉन सिस्टर क्रोमेटिड है, मतलब वो क्रोमेटिड जो अलग अलग हैं। देखो मियोसिस में क्या होगा, मैटरनल, ठीक है, और पैटर्नल। अभी मैं कलर डिफरेंट तो नहीं ले सकती, बट, uh, मतलब इसमें आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हो कि जो पैटर्नल और मैटरनल दोनों क्रोमोसोम होते हैं ये अलग हैं, इनके क्रोमेटिड अलग होंगे क्योंकि जीन्स इनमें अलग हैं, ठीक है। तो जब ये आपस में, अ, करेक्टर्स को फ्यूज़ करने की कोशिश करते हैं, जिनके थ्रू जीन्स जब मिक्स होने की, मिक्स होते हैं ना मियोसिस के लिए, ठीक है, तो उस टाइम पे ये जो नॉन सिस्टर क्रोमेटिड होते हैं होमोलोगस क्रोमोसोम्स के, उनमें क्रॉसिंग ओवर होता है, जिसको हम काइज्माटा भी बोलते हैं, ठीक है। <clears throat> तो मियोसिस वन के दौरान ही होता है, non sister chromatid of homologous chromosomes, इनमें क्रॉसिंग ओवर होता है ड्यूरिंग मियोसिस। तो हमारी ऑप्शन डी। नेक्स्ट है फोर्थ क्वेश्चन है, which of the largest phylum of the kingdom Animalia. सबसे इजी क्वेश्चन है कि सबसे बड़ा फाइलम कौन सा होता है animal kingdom में, सबसे बड़ा फाइलम कौन सा है, एनिलिडा, एकिनोडर्माटा, मोलस्का या आर्थ्रोपोडा। तो हमें पता है आर्थ्रोपोडा जो है दुनिया का सबसे बड़ा फाइलम है, क्योंकि इसमें सारे के सारे दुनिया के इंसेक्ट इसी के अंदर ही आते हैं। तो सबसे बड़ा जो फाइलम है animal kingdom का वो आर्थ्रोपोडा है। सेकंड फाइलम पूछेंगे तो हम मोलस्का बता देंगे, ठीक है। उसके बाद है in earthworm the circular muscles are highly developed in, कि जो अर्थवॉर्म होता है उसमें सर्कुलर मसल्स सबसे ज़्यादा कहाँ पे होती हैं, सर्कुलर मसल्स सबसे कहाँ पे होती हैं ज़्यादा, बॉडी वॉल में, गिजर्ड में, फाइनिक्स में या टिफ्लोसोल में। तो इसके गिजर्ड पार्ट जो होता है ना वहाँ पे सबसे ज़्यादा सर्कुलर मसल्स होती हैं, क्योंकि गिजर्ड पार्ट में अर्थवॉर्म के अंदर गिजर्ड पार्ट में ही इसके फूड की ग्राइंडिंग होती है, ठीक है। फूड ग्राइंड होता है तभी इसकी बॉडी में वो डाइजेस्ट हो पाता है, ठीक है, एब्जॉर्ब हो पाता है। तो इसीलिए गिजर्ड जो है वहाँ पे ज़्यादा मसल्स होती हैं ताकि फूड क्रश हो सके, प्रॉपर ग्राइंड हो सके, ठीक है। सो ऑप्शन बी आएगी। फिर है six question, in the following sorry in the incorrect statement regarding the birth control is, birth control को लेके जो स्टेटमेंट सही नहीं है वो बतानी है। पहला है copper T fertilize suppress the fertilization by covering the ovum, कि कॉपर टी ओवम को uh, मतलब कवर कर लेती है ताकि फर्टिलाइजेशन ना हो सके, फर्टिलाइजेशन सप्रेस हो जाए। And oral contraceptive pill contain the progesterone estrogen, ठीक है। ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव में एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन होते हैं होते हैं। Progesterone present in the oral contraceptive pills check ovulation करती हैं, ओवुलेशन चेक करते हैं। And oral contraceptive pill prevent the ovulation by inhibiting the releasing और release of the L H और एफ एस एच। जो ल्यूटिनाइजिंग और फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन होते हैं वो हार्मोन ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल जो मेडिसिन होती हैं, ठीक है, गोलियाँ जिसको बोलते हैं, तो कई लोग वो खाते हैं कॉन्ट्रासेप्शन के लिए, अनवांटेड प्रेगनेंसी को रोकने के लिए, ठीक है। तो कहते हैं ये ओवुलेशन को रोक देता है, बिल्कुल, ठीक है। तो हमारी जो ऑप्शन ए है ये गलत है, ठीक है। उन्होंने कहा कि ये फर्टिलाइजेशन को सप्रेस कर देता है ओवम, ओवम को कवर करके, ठीक है। तो ये ऑप्शन गलत है, ठीक है, ए ऑप्शन। नेक्स्ट है हमारा seventh, Kupffer cells are found in, Kupffer cells कहाँ पे पाए जाते हैं, लिवर में, स्मॉल इंटेस्टाइन में, पैंक्रियास में कि थायराइड ग्लैंड। देखो कफर सेल्स, या आप इसको कुफर सेल्स भी बोल सकते हो, ठीक है, या कफर सेल्स, मैं तो कफर सेल्स बोलती हूँ। तो ये कहाँ पे होते हैं, ये असल में पाए जाते हैं लिवर के अंदर, ठीक है। लिवर को ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं, क्यों, क्योंकि कफर सेल्स मैक्रोफेज का काम करते हैं। मैक्रोफेज वो सेल होती हैं जो कि बॉडी को फालतू के जो जर्म्स एंटर कर जाते हैं, फॉरेन पार्टिकल्स एंटर कर जाते हैं इन्फेक्शन करने के लिए, तो उनसे बचा के रखते हैं, ठीक है। तो इन्फेक्शन से बचाने का काम होता है मैक्रोफेजेस का। तो कफर सेल्स लिवर में पाए जाते हैं और मैक्रोफेज का काम करते हैं। सो आएगी ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ह्यूमन बॉडी में बाइल सॉल्ट का आ, क्या रोल है, बाइल सॉल्ट डाइजेशन में क्या रोल प्ले करता है।
Emulsifying fat and facilitate their absorption. दूसरा है मतलब फैट को इमल्सीफाई करता है, तोड़ता है ताकि वो एब्जॉर्ब हो जाए। दूसरा है कि कोएंजाइम का काम करता है ताकि कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्ट हो सकें, पैंक्रियास में से एंजाइम्स को रिलीज़ करने का काम करता है, या प्रोटीन को अमीनो एसिड वगैरह में तोड़ता है ताकि वो एब्जॉर्ब हो जाएं। तो जो बाइल सॉल्ट होता है असल में लिवर के अंदर ये सिक्रीट होता है, गॉल ब्लैडर में ये स्टोर होता है, ठीक है। बट इसका फंक्शन क्या है, ऑप्शन ए आएगी इसकी, ठीक है, कि ये फैट को इमल्सीफाई करता है। देखो फैट कॉम्प्लेक्स फॉर्म में होती है, फैट सेल्स जो है वो सीधे बॉडी में डाइजेस्ट नहीं हो सकते, जैसे कार्बोहाइड्रेट तो सिंपल ब्रेक हो सकती है ग्लूकोज वगैरह में आसानी से, थोड़ा इतना एफर्ट नहीं करना पड़ता। बट जो फैट होती है इसको इमल्सीफाई करना पड़ता है। पहले फैट जो है, फैट के छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स बनते हैं, तो फैट इमल्सीफाई होती है, फिर ही वो छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स हैं, देन वो धीरे धीरे करके एब्जॉर्ब होते हैं, ठीक है, सीधे नहीं हो सकते। सो इसीलिए लिवर जो है, लिवर में जो बाइल सॉल्ट है वो इमल्सीफाई करता है फैट को। सो ऑप्शन आएगी option A. Trypsinogen is converted into active trypsin by the action of, कि कौन सा ऐसा एंजाइम है जो कि ट्रिप्सिनोजन को ट्रिप्सिन में कन्वर्ट करता है, ठीक है, तो उसका, उसके बारे में हमें बताना है। सो फर्स्ट है क्लोएसिस्टोकाइनिन, सिक्रेटिन, एंटीरोकाइनेज है, एंटीरोकाइनिन है, तो uh, इसकी ऑप्शन है कि ऑप्शन सी, ठीक है। एंटीरोकाइनेज जो होता है ये एंजाइम क्या करता है, ट्रिप्सिनोजन को, ट्रिप्सिनोजन होती है कॉम्प्लेक्स फॉर्म, इसको ट्रिप्सिन में कन्वर्ट करता है, ठीक है। तो ये क्या करता है कि जो पैंक्रियाटिक जूस होते हैं ना <clears throat> उनमें इनएक्टिव एंजाइम प्रेजेंट होता है, ठीक है, एंटीरोकाइनेज की हेल्प से वो एंजाइम जो है ये ट्रिप्सिनोजन, ठीक है, ये एक्टिव होता है और ट्रिप्सिन में कन्वर्ट होता है, ट्रिप्सिन बनाता है, ठीक है। तो एंटीरोकाइनेज की हेल्प से ट्रिप्सिनोजन जो है ट्रिप्सिन में कन्वर्ट होता है, इसके ऑप्शन सी आनी है। नेक्स्ट है trachea in man doesn't collapse even when there is no air in in it due to, कि अगर uh, जो ह्यूमन का ट्रैकिया है, ट्रैकिया ये वाला हिस्सा होता है जो हमारे गले से नीचे की तरफ जाता है uh, हमारे चेस्ट में, ठीक है, देन वो आगे उसके साथ ऐसे लंग्स जुड़े होते हैं, ठीक है। तो कहते हैं ये जो ट्रैकिया होता है ये कभी भी कोलैप्स नहीं करता, मतलब सिकुड़ता नहीं है ये, चाहे इसमें एयर ना हो, ठीक है, फिर भी ये सिकुड़ता नहीं है। क्यों? Because of presence of chitinous rings, presence of bony rings, cartilaginous rings है इसमें, कि टर्जिड प्रेशर है इसमें। किस वजह से ट्रैकिया जो है वो एयर की कमी की वजह से भी कोलैप्स नहीं करता, छोटा नहीं होता, सिकुड़ता नहीं है। क्यों? क्योंकि उसमें क्या है, कार्टिलेजिनस रिंग्स हैं, ठीक है, हेलाइन कार्टिलेज बोलते हैं, हेलाइन कार्टिलेज से बनी हुई रिंग्स हैं, ठीक है। कभी भी आपने देखा होगा, इसके ऑप्शन सी इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जो मान लो ये ट्रैकिया है, ठीक है, ट्रैकिया में इस तरह से रिंग्स बनी होती हैं, ये कार्टिलेज की रिंग्स होती हैं, ठीक है, सॉफ्ट बोन से बनी हुई हेलाइन कार्टिलेज से बनी रिंग्स होती हैं, ठीक है। तो ये क्या करती हैं, अगर एयर कम भी है ना तो भी ट्रैकिया को शेप में रखती हैं, ठीक है, तो इसी वजह से वो कोलैप्स नहीं कर पाता, इसमें थोड़ी बहुत एयर बच जाती है, ठीक है, क्योंकि इसकी शेप ही कुछ इस तरह से है, ठीक है, तो थोड़ी बहुत एयर इसमें बच जाती है। बाकी ये हेलाइन कार्टिलेज जो है वो उसको सपोर्ट करते हैं ताकि उसकी शेप मेंटेन रहे, ठीक है। सो इसकी आएगी ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंगल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेली कौन सी है? लाइसोसोम है, माइक्रो, माइक्रो बॉडीज़ हैं, सेंट्रोसोम है कि आ, कौन सी ऑप्शन आएगी इसमें? सिर्फ लाइसोसोम है, ठीक है, लाइसोसोम और माइक्रो बॉडीज़ सिंगल मेम्ब्रेन वाली होती हैं कि लाइसोसोम माइक्रो बॉडीज़ एंड सेंट्रोसोम होते हैं कि लाइसोसोम और सेंट्रोसोम हैं। तो उन्होंने कहा single cell, single sorry membrane, कि कौन सा ऐसा पार्ट होता है, कौन सी ऐसी ऑर्गेनेली है जिसमें सिर्फ एक ही लेयर होती है, एक ही मेम्ब्रेन होती है, दो नहीं होती, सिंगल मेम्ब्रेन होती है। जैसे हमने माइटोकॉन्ड्रिया पढ़ा, माइटोकॉन्ड्रिया में क्या होता है, डबल मेम्ब्रेन है, दो मेम्ब्रेन है, आउटर एंड इनर मेम्ब्रेन, है ना, तो वो दो होगी, डबल होगी। ये सिंगल कौन सी है वो बतानी है, तो इसमें होता है, इसकी ऑप्शन आएगी ऑप्शन बी, ठीक है, फर्स्ट और सेकंड दोनों, मतलब लाइसोसोम जो होते हैं, ठीक है, जहाँ पे जिसको सुसाइड बैग बोलते हैं, इवन जो माइक्रो बॉडीज़ होती हैं छोटी छोटी सी सेल के अंदर, ठीक है, तो ये सारी जो हैं, ये दोनों की दोनों लाइसोसोम और माइक्रो बॉडीज़ क्या हैं, सिंगल मेम्ब्रेन ऑर्गेनलीज होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है cell organelle which shows the extensive polymorphism. कौन सी ऐसी सेल ऑर्गेनेली है जिसमें सबसे ज़्यादा पॉलीमॉर्फिज्म होता है? रेक्टिकुलम में, ई आर एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम में, लाइसोसोम में, माइटोकॉन्ड्रिया में कि गोल्जी बॉडी में? तो इसकी ऑप्शन आएगी ऑप्शन सी, ठीक है, जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है उसमें सबसे ज़्यादा पॉलीमॉर्फिज्म होता है, इसका अपना डीएनए भी होता है, ठीक है, तो अपना ही काम करता है, एक्सटेंसिव पॉलीमॉर्फिज्म इसमें ही देखने को मिलता है माइटोकॉन्ड्रिया में। नेक्स्ट है which of the following is not an aromatic amino acid. कौन सा ऐसा अमीनो एसिड है जो एरोमेटिक नहीं होता? अभी अमीनो एसिड ट्वेंटी टाइप के होते हैं ना, तो उनमें से कहते हैं कौन सा है जो एरोमेटिक नहीं होता है, ठीक है, टायरोसिन है, आ, आगे है ट्रिप्टोफैन, फिनाइलानिन या <clears throat> थ्रियोनिन। सो इसके ऑप्शन आएगी ऑप्शन डी, जो थायरोनिन होता है, ठीक है, ये एरोमेटिक अमीनो एसिड नहीं होता है, ठीक है। उसके बाद आते हैं फोर्टीन्थ क्वेश्चन पे, Helical structure of protein is stabilised by, के जो ये डीएनए वगैरह होता है, ठीक है, उसका जो हेलिकल स्ट्रक्चर है, प्रोटीन का हेलिकल स्ट्रक्चर है, वो किस वजह से मेंटेन रहता है? हेलिकल स्ट्रक्चर कुछ आ, इस तरह से होता है, ऐसे करके, ठीक है, ये हेलिकल स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। तो कहते हैं ये किसकी हेल्प से जो है वो मेंटेन रह पाता है, तो इसकी हमें ऑप्शन बतानी है। पहली है हाइड्रोजन बॉन्ड है, पेप्टाइड पेप्टाइड बॉन्ड है, डाइसल्फाइड बॉन्ड और कोवलेंट बॉन्ड। तो इसमें इसके ऑप्शन आएगी ऑप्शन ए, हाइड्रोजन बॉन्ड जो है वो स्टेबलाइज करके रखता है, ठीक है, क्योंकि नाइट्रोजन बेस में ये पाई जाती है हाइड्रोजन बॉन्ड, तो इसका इंपॉर्टेंट रोल होता है, ठीक है, इसके ऑप्शन आएगी ऑप्शन ए, ठीक है। फिर है fifteenth, backflow of the faecal matter in the large intestine is prevented by the presence of, की जो लार्ज इंटेस्टाइन होती है, ठीक है, उसमें वेस्ट फूड मतलब वेस्ट मटेरियल जाता है, यानी कि फीसेस वगैरह जो हैं, है ना, वो वहीं वहीं पे पास करती हैं वेस्ट फूड जो है। तो फीकल मैटर कहते जो है, ठीक है, वेस्ट जो है जो एनएस के थ्रू रिमूव होगा, तो वो फीकल मैटर जो है वो किसकी किसकी वजह से पीछे की तरफ बैक फ्लो नहीं करता, मतलब ये स्मॉल इंटेस्टाइन है, ठीक है, अंदर, और ये लार्ज इंटेस्टाइन वाला पार्ट है, इस तरह से करके बना हुआ, ठीक है, तो यहाँ से स्मॉल इंटेस्टाइन से वो लार्ज इंटेस्टाइन में चला जाता है, ठीक है। तो कहते हैं क्या ऐसा पार्ट होता है जिसकी वजह से जो ये फूड, ये मतलब वेस्ट है वो बैक फ्लो नहीं कर पाता, पीछे की तरफ नहीं आ पाता, आ, कौन सा पार्ट है जिसकी वजह से ऐसा होता है? Sphincter of Oddi, ileofaecal, ileocaecal valve, pyloric sphincter या गैस्ट्रोइसोफेगल स्फिंक्टर। तो इसकी ऑप्शन आएगी ऑप्शन बी, इलियोसिकल वॉल्व। देखो स्फिंक्टर ऑफ ओडी तो लिवर और पैंक्रियास का कॉमन डक्ट है, वहाँ पे खुलता है, ठीक है। जो पाइलोरिक स्फिंक्टर होता है, पाइलोरिक स्फिंक्टर जो है वो स्टमक, स्टमक इस तरह से कुछ करके है ना, स्टमक का जो लास्ट वाला स्फिंक्टर है वो होता है पाइलोरिक स्फिंक्टर, ताकि स्टमक में फूड बैक ना जा सके। गैस्ट्रो इसोफि जो होता है इस इसोफेगल स्फिंक्टर होता है, ये स्टमक और इसोफेगस पार्ट ऊपर वाला जो है, ठीक है, स्टमक में एंटर करने से पहले ही जो पार्ट आता है ना, वहाँ पे जो स्फिंक्टर गेट जैसा स्ट्रक्चर होता है वो होता है, ठीक है। तो ये तो इंटेस्टाइन के पास है नहीं, इंटेस्टाइन के पास होता है इलियोसिकल वॉल्व, ठीक है। इलियो यानी कि इलियम वाला, सीकम, सीकल पार्ट होता है ना, सीकम होती है ना लार्ज इंटेस्टाइन का, सीकम, सीकम कॉलन रेक्टम, ठीक है। तो ये जो इलियम से, सीकम से इलियम की तरफ वापस फूड ना चला जाए, लार्ज से फिर से वापस स्मॉल में ना चला जाए इंटेस्टाइन में फूड, फीकल सॉरी मैटर, तो इसीलिए ये वॉल्व लगा होता है, ठीक है, गेट स्फिंक्टर लगा होता है। So ileocecal valve, option B. Next question पे आते हैं, which of the following may occur if the canal of the Schlemm is blocked, ठीक है। कहते क्या होगा अगर जो शीलन कैनाल है वो ब्लॉक हो जाएगा। शीलन कैनाल कहाँ पे होता है? शीलन कैनाल हमारी आइज़ में प्रेजेंट होता है, ठीक है, आइज़ वाला पार्ट होता है ये। तो अगर ये ब्लॉक हो जाए तो क्या होगा? कैरेट कैटरेक्ट होगा, ग्लूकोमा होगा, प्रेसबायोपिया बीमारी हो जाएगी, या एस्टिग्मेटिज्म नाम की बीमारी मतलब डिसऑर्डर हो जाएगा। सो इसकी ऑप्शन आएगी ऑप्शन बी, ग्लूकोमा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जो कैनाल ऑफ शीलन है ये आइज, आइज़ का पार्ट होता है, ठीक है। तो ये ना जो भी वो एक्वस ह्यूमर होता है, एक्सो, एक्वस ह्यूमर फ्लूइड जो आइज़ के पार्ट में सिक्रेट होता है ना, तो वो ब्लड स्ट्रीम में ये पहुँचाने का, वो ब्लड में पहुंचाने का काम करता है ये जो कैनाल ऑफ शीलन होता है, ठीक है। पर अगर ये ब्लॉक हो जाएगा तो क्या होगा, प्रेशर बढ़ जाएगा, ये आइज़ के पार्ट में ही रहेगा तो वहीं पे प्रेशर जनरेट कर देगा, ज़्यादा प्रेशर बढ़ा देगा आई के अंदर, तो उसी प्रेशर के बढ़ने की वजह से क्या हो जाता है, ग्लूकोमा नाम की प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है, क्योंकि एक्वस ह्यूमर वहीं पे ही जो है वो इकट्ठा हो जाएगा प्रेशर बढ़ने की वजह से, और उससे जो आई की जो नर्व्स होती है ना, ऑप्टिक नर्व्स जो ब्रेन तक मैसेज लेके जाती हैं, तो वो ब्लॉ-, वो डैमेज हो सकती हैं, ठीक है। सो ऑप्शन आएगी ऑप्शन बी। नेक्स्ट है which of the following bacteria cause plague. Plague नाम की बीमारी किससे होती है? प्लेग जो है ये आ, कई सालों पहले हुई थी, तो मतलब अभी तो काफ़ी टाइम हो गया, तो बहुत सालों पहले हुई थी ये, ठीक है, नाइन्टीज़ के टाइम पे ही हुई थी। तो जैसे अभी कोरोना फैला था सेम वैसे ही ये फैली थी, तो इसकी वजह से बहुत सारे लोग मर गए थे, ठीक है। तो प्लेग जो है ये चूहे से होती है, रैट से, रैट कैरियर है, उससे होती नहीं है, वो कैरियर है, ठीक है। तो अभी इसका जर्म कौन है वो पढ़ते हैं, जर्सीनिया एंटीरोस कोलिटिका, जर्सीनिया स्यूडो ट्यूबरक्लोसिस, जर्सीनिया पेस्टिस या कोई भी नहीं इसमें। सो इसकी ऑप्शन आएगी ऑप्शन सी, जर्सीनिया पेस्टिस जो होता है ना, ये जो जर्म होता है ये रैट की बॉडी पे पाया जाता है, ठीक है, उसकी स्किन पे पाया जाता है ये, ठीक है। तो अगर जिसमें ये जिस रैट में ये जर्म है, तो अगर वो ह्यूमन कॉन्टैक्ट में चला जाए, ह्यूमन कॉन्टैक्ट में आ जाए वो जो रैट है, तो उसकी वजह से ह्यूमन में ये चला जाएगा, ठीक है, तो उससे ह्यूमन में प्लेग हो सकती है, ठीक है। सो इसलिए ऑप्शन आएगी ऑप्शन सी जर्सीनिया पेस्टिस। फिर है smack is smack is a drug obtained from, smack किससे मिलती है?
Latex of Papaver somniferum, fruit of Erythroxylum coca, leaves of cannabis sativa या फ्लावर ऑफ द धतूरा। तो ये इसके ऑप्शन आएगी option A, latex of Papaver somniferum, ठीक है। देखो जो स्मैक है ये सीधे नहीं मिलती है, ठीक है। पहले क्या होता है, जो पापावर सोमनीफेरम होता है ना, पापावर सोमनीफेरम का जो ये साइंटिफिक नेम है प्लांट का, ठीक है। तो जो पापावर सोमनीफेरम का प्लांट होता है ना, उसका वो ऐसे फ्रूट के नीचे, जो फ्लावर के नीचे सॉरी स्ट्रक्चर होता है इस तरह का, उसको बोलते हैं लेटेक्स, ठीक है। तो उसको ऐसे कट करके ना, इन सीज करके काट के उसमें से एक केमिकल निकाला जाता है, उसको बोलते हैं मॉर्फिन। तो मॉर्फिन जो है उसकी एसिटाइलेशन होती है, देन स्मैक बनती है, ठीक है। तो मिली तो हमें पापावर सोमनीफेरम से, सो इसकी ऑप्शन ए आनी है, ठीक है। एरिथ्रोजाइलम कोका से तो कोकीन मिलती है, कैनाबिस सैटाइवा से चरस गांजा वगैरह मिलता है, ठीक है। तो इसलिए इसकी ऑप्शन आएगी ऑप्शन ए, ठीक है, latex of Papaver somniferum. Next है, how many of the following statements wrong with respect to the histology of the alimentary canal. Alimentary canal जो है हमारा, मतलब माउथ से लेकर एनस तक का पार्ट, उसकी हिस्टोलॉजी, उसके अंदर के पार्ट्स के रिलेटेड कौन से स्टेटमेंट गलत हैं, कितनी स्टेटमेंट गलत है वो बतानी है। फर्स्ट है all of the four layers are same in different part of the alimentary canal, सारी लेयर्स सेम होती हैं बिना मॉडिफिकेशन के। दूसरा है mucosal epithelium has a mucus secreting goblet cells help in lubrication, के जो म्यूकोजा एपिथेलियम है, लेयर है म्यूकस की बनी हुई, वो म्यूकस को सिक्रीट करती है क्योंकि उसके अंदर गोबलेट गोल गोल सेल्स होती हैं, और वही जो म्यूकस है वो लुब्रिकेट करती है इंटेस्टाइन वगैरह वाले पार्ट को, एलिमेंट्री कैनाल को। फिर है कि mucus form crypts in between the base of villi villi and in the small and large intestine. तो ये क्रिप्ट्स जो हैं वो विलाई जैसा, ऐसे माइक्रोविलाई जैसा स्ट्रक्चर बनाते हैं, फिंगर लाइक स्ट्रक्चर। देन है mucosa form the small finger like folding called the villi in the small और लार्ज इंटेस्टाइन। तो first option, sorry one option, मतलब अकेला फर्स्ट नंबर वाला गलत है, uh, दो गलत हैं, कोई तीन गलत हैं कि कोई चार गलत हैं, कितनी स्टेटमेंट इसमें से जो है रॉन्ग हैं, तो इसमें से तीन स्टेटमेंट रॉन्ग हैं। ऑप्शन आएगी ऑप्शन थ्री सी, यानी कि थ्री, थ्री स्टेटमेंट गलत है। इसमें से सिर्फ ये स्टेटमेंट सही है कि जो म्यूकस के म्यूकोजल एपिथेलियम सेल्स होते हैं, गॉबलेट सेल्स, वो लुब्रिकेशन करते हैं, सिर्फ यही सही है, बाकी तीनों गलत हैं, ठीक है। सो इसलिए ऑप्शन आएगी ऑप्शन सी, तीन स्टेटमेंट इसके रिगार्डिंग गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following functions are carried out by the semi circular canal of the in internal ear. कि जो हमारा इंटरनल ईयर है, ईयर मतलब कान के तीन हिस्से होते हैं ना, एक्सटर्नल बाहर वाला पिना वाला जो हड्डियाँ हैं बाहर की सॉफ्ट बोन्स है ना, एक बीच वाला जहाँ पे हमारी वो कैनाल्स आता है, बीच वाला कैनाल, उसके बाद हमारी टिम्पेनियम यानी कि कान का पर्दा, ईयर ड्रम आता है, एंड उसके अंदर वो होती हैं बोन्स होती हैं, ear ossicles and cochlea part, जैसे वो स्नेल की शेल जैसा पार्ट होता है ना, तो वो सारा इंटरनल ईयर का पार्ट है। तो हियरिंग का फंक्शन है, इंटरनल ईयर जो है इसका क्या फंक्शन है, उसके कैनाल्स का क्या फंक्शन है, हियरिंग का काम करते हैं सुनने का, transmission of sound vibration to cochlea, cochlea तक साउंड वाइब्रेशन को पहुंचाता है, बॉडी को बैलेंस करता है, या balance the pressure on either side of ear drum. So इसके ऑप्शन है कि ऑप्शन सी, बॉडी को बैलेंस करता है। देखो इंटरनल ईयर में ना इसके दो फंक्शन होते हैं, एक तो मतलब पूरे ईयर के तीन दो फंक्शन है, सुनने का काम तो करता है, बॉडी को भी बैलेंस करता है, ठीक है, क्योंकि जो इसमें क्योंकि जो इसमें जो, अ, वो फ्लूइड होता है, ठीक है, वो मूव करता है, जैसे जैसे हम मूव करते हैं ना तो फ्लूइड जो होता है ना हमारे ईयर के अंदर वो भी मूव करता है, उसकी वजह से जो सीलिया है वो एक्टिव हो जाते हैं और, अ, उसकी वजह से जो ये मतलब नर्व्स हैं वो ब्रेन तक मैसेज पहुंचाने का काम करती हैं, ठीक है, ऑडिटरी नर्व वगैरह, तो इसीलिए बॉडी को बैलेंस भी करता है। सो हमारी ऑप्शन आएगी ऑप्शन सी। फिर है उसके बाद the link between, uh, tongue and the buccal floor is, कि बकल, अ, मतलब जो बकल फ्लोर होता है और जो टंग होती है उसके बीच का लिंक कौन है, दोनों को जोड़ता कौन है, लेबियल फ्रेनुलम, लिंगुअल फ्रेनुलम है, अ, सकलस, अ, सल्कस फ्रेन, अ, टर्मिनालिस है कि लिंग, लिंगुअल पेपिला है, कौन सा पार्ट है। इसके ऑप्शन है कि ऑप्शन बी लिंगुअल फ्रेनुलम जो होता है, ठीक है। अभी जैसे ये हमारा, अ, रफ सा बना रही हूँ, जैसे मान लो ये हमारा माउथ का स्ट्रक्चर है, ठीक है, यहाँ पे दांत हैं, यहाँ पे हमारी टंग ऐसे है, तो ये वाला बक, अ, ये फ्लोर होता है हमारा, इसके साथ यहाँ पे जो है दोनों चीज़ों को जोड़ने वाला हिस्सा होता है, उसी को हम बोलते हैं फ्रेनुलम। कौन सा, लिंगुअल फ्रेनुलम, ठीक है। सो ऑप्शन आएगी ऑप्शन बी, ठीक है, जो हमारी नीचे, अ, नीचे वाला जो हिस्सा होता है स्किन का, जीभ से नीचे वाला, टंग से नीचे वाला जो हिस्सा होता है उसको, अ, जोड़ने का, उसको टंग के साथ बकल फ्लोर को जोड़ने का काम कौन करता है, लिंगुअल फ्रेनुलम, ठीक है, छोटी सी एक लाइन जैसे बनी होती है, ठीक है। उसके बाद आते हैं, अ, disease of the nervous system, uh, in which the, uh, myelin sheath of the neurons are altered by the formation of the plaque is, कहते हैं वो डिसीज़ बतानी है नर्वस सिस्टम की, मतलब ब्रेन के साथ या ब्रेन के या स्पाइनल कॉर्ड के साथ रिलेटेड वो डिसीज़ बतानी है जिसमें क्या होता है माइलिन शीथ जो होती है न्यूरॉन की, न्यूरॉन का हमें पता है ना, ये जो बेसिक यूनिट है पूरे नर्वस सिस्टम का, न्यूरॉन जो है, न्यूरॉन सेल है ना, नर्वस सेल, तो कहते हैं उसमें अगर फॉर्मेशन हो जाए प्लेक की, प्लेक बन जाए अगर उसके अंदर, ठीक है, तो न्यूरॉन्स की माइलिन शीथ, न्यूरॉन में, अ, इस तरह से मान लो ये न्यूरॉन होता है, ठीक है, न्यूरॉन की ये एक्सॉन पार्ट होता है, ऐ-, ऐसे एंड होती है, तो यहाँ पे माइलिन शीथ प्रेजेंट होती है, ठीक है। अगर यहाँ पे प्लेक बन जाए तो क्या होगा, कौन सी बीमारी हो जाएगी, मल्टीपल स्क्लेरोसिस हो जाएगी, एपिलेप्सी हो जाएगी, सेरिब्रल, अ, लेप्सी हो जाए, अ, लेप्सी हो जाएगी या पार्किंसन डिसीज़ हो जाएगी। तो कौन सी डिसीज़ हो सकती है इससे, सो इसकी ऑप्शन आएगी ऑप्शन ए, ठीक है, मल्टीपल स्क्लेरोसिस हो जाएगा। इसमें क्या होता है, इम्यून सिस्टम जो होता है वो अफेक्ट होता है, ठीक है, क्योंकि माइलिन जो है, सॉरी, जो इम्यून सिस्टम है वो अटैक कर देता है माइलिन शीथ पे, क्योंकि, अ, न्यूरॉन प्रॉपर फंक्शन नहीं कर पाता, उसकी वजह से जो इम्यून सिस्टम है वो भी अपना काम नहीं कर पाता और वो सीधा ही, अ, माइलिन शीथ पे अटैक कर देता है और तो इसकी फंक्शन ख़राब हो जाती है, ठीक है। सो इसकी वजह से मल्टीपल स्क्लेरोसिस हो जाता है। नेक्स्ट है twenty third question, uh, haemophilia is a common in male, uh, because of it is, haemophilia क्या है, ब्लीडर डिसीज़ होती है, जेनेटिक डिसीज़ है ब्लीडर डिसीज़, जिसमें क्या होता है किसी पर्सन की अगर कट लग जाए, कोई हल्की सी चोट भी लग जाए तो भी ब्लीडिंग रुकती नहीं है। नॉर्मल पर्सन में तो ब्लीडिंग रुक जाती है ना, खून बहना बंद हो जाता है, चोट लगी हो तो एक मिनट से पहले पहले ही कुछ सेकंड्स में ही खून बहना बंद हो जाता है, वहाँ पे जख्म पे कवर हो जाती हैं, है ना, प्लेटलेट्स की वजह से क्लोटिंग हो जाती है। पर हीमोफीलिया में ऐसा नहीं होता, उसकी ब्लीडिंग होती रहती है। तो ऐ-, ये ज़्यादातर कहते हैं मेल में पाई जाती है, ठीक है, फीमेल में नहीं पाई जाती, इतनी पाई जाती है बट बहुत कम, मेल में ज़्यादा होती है। क्यों? Dominant trait carried by the X chromosome, Recessive trait carried by the X chromosome, recessive character carried by X Y chromosome, dominant character carried by the, uh, carried by Y chromosome. So इसकी ऑप्शन क्या आएगी? इसकी ऑप्शन आएगी ऑप्शन बी, ठीक है, कि जो ये रिसेसिव ट्रेट होता है ना वो एक्स क्रोमोसोम रिसेसिव ट्रेट को कैरी करता है, ठीक है, उसकी वजह से ये जो है बीमारी मेल में ज़्यादा पाई जाती है, ठीक है। Fourth, which of the following fatty acids have the 16 carbon atoms? कौन से फैटी एसिड ऐसे हैं जिनमें 16 कार्बन एटम प्रेजेंट होते हैं? लिनोइक एसिड्स होता है, linoleic acid, palmitic acid, stearic acid या ऑयलिक एसिड, ऑलिक एसिड। सो इसकी ऑप्शन आएगी ट्वेंटी फोर्थ की ऑप्शन बी, ठीक है। जो पाल्मिटिक एसिड होता है ना इसमें 16 कार्बन होते हैं, बाकियों में तो 18 18 कार्बन वगैरह जो है वो प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। इसमें सिर्फ पाल्मिटिक एसिड में ही 16 कार्बन जो है वो प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। सो इसकी ऑप्शन आएगी ऑप्शन बी। फिर है relaxin is a relaxin hormone है, ठीक है, is a hormone produced by, कहाँ से प्रोड्यूस होता है रिलैक्सिन हार्मोन? टेस्टिस में से, ओवरी में से, पिट्यूटरी ग्लैंड में से या एड्रिनल ग्लैंड में से। सो इसकी ऑप्शन आएगी ऑप्शन बी, ठीक है, ओवरी में से ये प्रोड्यूस होता है, ठीक है। ये आ, वैसे तो ये प्रेग्नेंट लेडी में ज़्यादा प्रोड्यूस होता है, ठीक है, प्लेसेंटा के थ्रू, ताकि जो सर्विक्स पार्ट है वो खुल जाए, वेजाइना से आगे का जो सर्विक्स पार्ट होता है वो खुल जाए, जिसको हम बर्थ कैनाल कहते हैं, तो बेबी बर्थ हो सके, ठीक है, उसके लिए हेल्पफुल होता है। अदरवाइज़ ये फीमेल में जो नॉन प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं उनमें भी ओवरी के थ्रू ये सिक्रीट होता है, ठीक है। तो अभी इसकी ऑप्शन आएगी ऑप्शन बी, ठीक है।